हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Class 7 का वार्षिक परीक्षा 2023 के लिए गणित का सेट वन लेकर के आए हैं, जिसका परीक्षा आप लोगों को 26 अप्रैल से होने जा रही है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, बहुत ही महत्वपूर्ण सवालों को डिस्कस करेंगे जो आपके एग्जाम में देखने को मिल सकता है। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है, और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर चला जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए सवाल क्या है। सबसे पहले सवाल में आपसे कह रहा है कि सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या कौन सी है। प्लस एक होगा, माइनस एक होगा, ज़ीरो होगा या फिर दस होगा। तो यहाँ पे समझिएगा, प्राकृतिक संख्या जब भी आप बोले तो प्राकृतिक जो संख्या होता है वो एक से शुरू होता है, दो, तीन, चार, पाँच, इस तरह से शुरू होगा, ठीक है। तो इसमें जो सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या आपको कौन लग रहा है, एक लग रहा है, और ये एक क्या है, पॉजिटिव है, इसलिए प्लस एक होगा, ठीक है। दूसरा सवाल है हमारा, सबसे छोटी पूर्ण संख्या क्या होगी। पूर्ण संख्या जब बात बोले तो समझ लेना कि उसमें जीरो शामिल कर लिया गया है, ठीक है। क्या हो जाएगा, जीरो उसको शामिल कर लिया गया है, जीरो, फिर वन, फिर टू, फिर थ्री, फिर फोर, और पूर्ण संख्या में जो सबसे छोटा होगा वो जीरो होगा, ठीक है। ये कहाँ दिख रहा है आपको बताइए, ऑप्शन नंबर सी में, ठीक है। अगला सवाल देखो क्या है, कह रहा है निम्न में से सबसे बड़ी संख्या कौन है। माइनस सत्रह होगा, माइनस सात होगा, माइनस आठ होगा या फिर माइनस अट्ठारह होगा। तो देखिए ये जो होता है ना माइनस, माइनस को आप समझ कर रखो कि ये एक तरह का कर्ज है, ठीक है। क्या है, कर्ज है। और यहाँ पर देखो हर एक पर्सन ने कर्ज लेकर रखा है, चार व्यक्ति है यहाँ पे, चारों ने कर्ज लिया है। और कर्ज के कंडीशन में होता क्या है कि जो जितना ज़्यादा कर्ज लेगा वो उतना गरीब हो जाएगा, और जो जितना कम कर्ज लेगा वो उससे अमीर रहेगा, यानी बड़ा रहेगा। तो सिंपल से इस लॉजिक में यही समझ में आया कि ये जो सत्रह रुपया मैं देख रहा हूँ ये सबसे ज़्यादा कर्ज लिया हुआ है, इसलिए सबसे बड़ा तो ये हो नहीं सकता क्योंकि इसने कर्ज ज़्यादा ले रखा है। उसके बाद <clears throat> ये अठारह जो है इसने भी कर्ज ले रखा है, और बचा ये ऑप्शन और ये ऑप्शन। तो इनमें से जो सबसे ज़्यादा कर्ज लिया है वो ये वाला लिया है, ये आठ रुपया कर्ज ले रखा है। तो यहाँ पर जो अगर सबसे बड़ा आपको दिख रहा है, सबसे अमीर आदमी वह कोई दिख रहा है इन चारों में से, तो ये दिखेगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि इसने सबसे कम कर्ज ले रखा है, इसलिए यही सबसे बड़ा होगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यानी माइनस सात। ये तो हो गया आपको समझाने का तरीका। अगर हम बात करें <clears throat> रियल में यहाँ पे हुआ क्या है, तो रियल में सबसे बड़ी संख्या माइनस वाले में जो सबसे छोटी होती है वही सबसे बड़ा होता है, ठीक है, उल्टा चलता है।
अब आते हैं नेक्स्ट में, कह रहा है क्वेश्चन नंबर चार में कि माइनस ग्यारह प्लस माइनस बारह का योगफल क्या होगा। देखो यहाँ पे है माइनस ग्यारह, ठीक है, और इस वाले ब्रैकेट को जैसे ही आप खोलोगे ना तो ये प्लस और ये माइनस टकरा कर माइनस हो जाएगा और ये हो जाएगा माइनस बारह। तो ये माइनस ग्यारह माइनस बारह बराबर। तो अब हम आपको इसको समझाते हैं, ध्यान से समझिएगा। एक व्यक्ति, आपने ग्यारह रुपया कर्ज ले रखा है और फिर बारह रुपया भी कर्ज ले रखा है, ठीक है। तो ग्यारह और बारह कितना हो गया बाबू, तेईस रुपया हो गया। और आपने कर्ज ले रखा है क्योंकि ये माइनस में है, ये माइनस में है, तो हम माइनस लिखेंगे। ये आपकी पैसा नहीं है, ये आपने धन कमाया नहीं है, ये आपका माइनस है, ठीक है। तो जो माइनस होता है ना उसको हम लोग कर्ज से डिनोट करेंगे, जो प्लस होगा उसको हम लोग धन से डिनोट करेंगे, यानी पैसे से डिनोट करेंगे। तो आपने ग्यारह रुपया भी कर्ज लिया था, बारह रुपया भी कर्ज लिया था, टोटल आपने तेईस रुपया कर्ज लिया। कर्ज को माइनस से डिनोट करते इसलिए माइनस लिखेंगे। ये तो हो गया ट्रिक। दूसरा अगर हम बात करें तो इसको आप क्या कर सकते हो, ये जो होता है वो माइनस माइनस प्लस होता है और जोड़ करके माइनस का चिन्ह दिया जाता है, ठीक है। यहाँ पर आपसे कह रहा है कि सात सात का योज्य प्रतिलोम क्या होगा, ठीक है, सिंपल है। प्रतिलोम से आपको विलोम याद रखना है, यानी विलोम का मतलब होता है उल्टा। अब हम आपसे पूछेंगे ये जो सात है ये सात रुपया कर्ज है या आपका धन है, तो आप बोलोगे ये धन है क्योंकि ये प्लस में है, धन में है यानी प्लस में है, ये मेरा धन है, मैंने कमाया है इसको, तो ये सात रुपया धन है। हम बोलेंगे इसका उल्टा क्या होगा कि सात रुपया आप कर्ज ले लो, तो ये उल्टा हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए। दूसरा बात है ये अगर ये प्लस में है तो इसको माइनस में लिखो, ठीक है। आ जाते हैं छः नंबर सवाल पे। छः नंबर सवाल में आपसे कह रहा है कि माइनस बीस पंद्रह तीन जीरो माइनस चार पाँच को आरोही क्रम में सजाएं। आरोही का मतलब होता है आते जाएगा आते जाएगा आते जाएगा, ठीक है, आ लगा हुआ है, ये समझिएगा। तो यहाँ पे सीढ़ी है, ठीक है, आप जब सीढ़ी छत पे चढ़ते हो तो पहला सीढ़ी आता है, फिर दूसरा आता है, फिर तीसरा आता है, फिर चौथा आता है, फिर पाँचवा आता है, फिर छठा आता है, फिर सातवां आता है, फिर आठवां आता है, फिर नौवां आता है, फिर दसवां आता है। ये सीढ़ी बन जाता है और आप फिर अंत में छत पे चढ़ जाते हो। इससे आपको क्या समझ में आया कि जैसे जैसे आप सीढ़ी पे चढ़ रहे हो वैसे वैसे ज़मीन से ऊपर उठ रहे हो, यानी कि हाइट आपका बढ़ते जा रहा है, है ना, यही हो रहा है ना। तो कहाँ से स्टार्ट हुआ था? सबसे छोटी सीढ़ी से, फिर बड़ी से, फिर उससे बड़ी, फिर उससे बड़ी, फिर उससे बड़ी, फिर उससे बड़ी, ऐसे करते करते हम लोग कहाँ चले गए थे? एकदम फ्लोर पर, एकदम वो बहुत ऊपर चले गए। वही चीज़ होता है कि जब कभी भी आपको आरोही में बोले आते जाए आते जाए आते जाए, इस वाला में बोले, तो आपको समझ जाना है कि छोटा से स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर आप देखो सबसे छोटा व्यक्ति कौन है, तो भैया जिसने कर्ज ले रखा है सबसे ज़्यादा वही तो सबसे छोटा है। चलो लिख दिए माइनस बीस। उसके बाद इससे जो कम कर्ज लिया है माइनस चार, वो हो जाएगा।
उसके बाद किसी ने कर्ज नहीं लिया, उसके बाद जीरो है, जो ना कर्ज लिया है ना धन कमाया है, तो ये इसके बाद आएगा। उसके बाद जिसने तीन रुपया कमाया है वो आएगा, उसके बाद जिसने पाँच रुपया कमाया है वो आएगा, उसके बाद जिसने पंद्रह रुपया कमाया है उसके बाद वो आएगा। तो धीरे धीरे इसको आगे बढ़ाते जाइएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या है, अवरोही। अवरोही का मतलब होता है घटते क्रम में। क्या हो जाता है, घटते क्रम में। घटते क्रम का मतलब हो गया पहले आपको जो है सबसे बड़ा लिखना होगा, फिर उसके बाद उससे छोटा चौवन, उससे छोटा जीरो, यानी ना कमाया ना लिया। उसके बाद क्या किया, तीन रुपया कर्ज ले लिया तो वो छोटा व्यक्ति हो गया। दूसरा आया उसने इकतीस रुपया कर्ज लिया, उससे भी छोटा हो गया। उसके बाद एक और आया निन्यानवे रुपया कर्ज ले लिया, उससे भी छोटा हो गया, ठीक है। तो इस तरह से आपको क्या करना है, बनाते चल जाना है। क्वेश्चन नंबर एट में आते हैं। क्वेश्चन नंबर एट में आपसे कह रहा है कि ये निशान लगाना है बड़ा छोटा का और बराबर का। तो सिंपल है, यहाँ पर आप देखो, यहाँ अगर ध्यान से देखोगे ना तो ये माइनस आठ है और ये ब्रैकेट जब हटेगा तो ये प्लस माइनस माइनस पाँच हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे ये माइनस आठ है, ये माइनस पाँच है, ठीक है। दोनों साइड अगर आप ध्यान से देखो तो माइनस आठ माइनस पाँच माइनस आठ माइनस पाँच, यहाँ पे आ जाएगा आपका माइनस तेरह, टोटल तेरह रुपया कर्ज दिखा रहा है, यहाँ पर भी माइनस तेरह दिखा रहा है, ठीक है। तो दोनों साइड क्या हो गया बाबू, बराबर हो गया, इसलिए यहाँ पे बराबर का निशान लगा देना, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट में, दूसरा वाला देखो क्या है, कह रहा है आपके पास चौदह रुपया है, छः रुपया आपका अपना धन है, ठीक है, आपने कमाया है, तो चौदह छः मिला के कितना हो गया बाबू, बीस। पाँच रुपया आपने कर्ज ले रखा है तो कर्ज वाला चुपचाप नहीं रहेगा, उसको दे दो। कितना बच गया आपके पास, चौदह रुपया बच गया। यहाँ पर आपने पंद्रह और नौ रुपया का धन दिखा रहा है, तो पंद्रह और दस पच्चीस यानी एक कम चौबीस हो गया। और इसको यहाँ पे दो रुपया आपने कर्ज ले रखा है तो कर्ज वाले को दे दो, यहाँ पे बाईस हो जाएगा। अब आपको क्या समझ में आया, आपको ये समझ में आ रहा है ना कि ये वाला एरिया, ये वाला जो है, ये वाला बड़ा दिख रहा है, तो जिधर बड़ा होता है ना उधर ही मुंह खोला जाता है, ठीक है, जिधर बड़ा होता है उधर ही मुंह खोल दिया जाता है, तो ये खुल गया। समझ में आ गई सभी को। चलो, निम्न पैटर्न को पूरा करना है, यानी जिस पैटर्न को ये फॉलो कर रहा है उस पैटर्न को आगे बढ़ाते जाइए। अब जैसे ये सात है, तीन है, माइनस एक है, माइनस पाँच है, तो सात से तीन आया यानी कि चार कम हो गया, तीन से एक पे आ गया, फिर से चार कम हो गया। बात समझ रहे हो, तीन से एक कैसे कम, पहले तीन कम हुआ, फिर एक रुपये कर्ज ले लिया यानी चार घट गया, फिर एक रुपये कर्जा था, फिर से इसने क्या किया, माइनस चार कर्जा ले लिया। तो हम क्या करेंगे ना, फिर से माइनस चार कर्जा ले लेंगे। बात समझ में आई।
तो ये हो जाएगा माइनस का नौ। फिर हमने माइनस चार कर्जा लेंगे माइनस का तेरह, फिर माइनस चार कर्जा लेंगे माइनस का सत्रह। बात समझ रहे हो? इस तरह से माइनस चार माइनस चार करते चल जाएंगे। तो यही पैटर्न को फॉलो कर लिया। उसके बाद यहाँ देखो माइनस दो है, फिर माइनस दो लिया, फिर माइनस दो, फिर माइनस दो, ये माइनस दो माइनस दो चलते रह रहा है। तो हम लोग भी यहाँ पे माइनस दो करेंगे टेन हो जाएगा, माइनस दो करेंगे बारह हो जाएगा, माइनस दो करेंगे चौदह हो जाएगा। तो इस तरह से इसको हम लोग घटाते चल जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखो क्या है, कह रहा है कि दो पूर्णांकों का योग माइनस ग्यारह है, यदि उनमें से एक पूर्णांक सात है तो दूसरा पूर्णांक ज्ञात करें। देखिए इसको कैसे बनाएंगे, माना कि जो दूसरा पूर्णांक है वो ए है, तो प्रश्न बोल रहा है कि दोनों पूर्णांकों का जो योग है ना माइनस ग्यारह है। चलो ठीक है, मैंने लिख दिया। अब हमें ए का वैल्यू निकालना है, तो सात को उस तरफ भेजेंगे तो माइनस में हो जाएगा। अब ये माइनस है, ये भी माइनस में, दोनों कर्ज दिखा रहा है, तो दोनों टोटल कर्ज कितना हो गया माइनस अठारह का। तो ए का जो वैल्यू आ गया माइनस अठारह। या नहीं तो आप ऐसे समझो कि माइनस और माइनस है तो माइनस माइनस प्लस होता है, जुड़ जाता है। जो बड़ा होता है उसका आगे का चिन्ह लगा देते हैं, तो ग्यारह सात अठारह, यानी ए का वैल्यू आ गया माइनस अठारह। तो उम्मीद करते हैं कि आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ताकि इस तरह के वीडियोस देखने के लिए आपके मोबाइल पे नोटिफिकेशन आता रहे। मिलते रहे अगले वीडियो में। थैंक।